इस वक्त हम मामा के घर पे खड़े हुए हैं। मामा का घर यानी पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan का घर, और ये मेन गेट है जिसके ऊपर लिखा हुआ है कि माननीय पूर्व मुख्यमंत्री जी प्रवास पर हैं। तो ये लगातार मुख्यमंत्री पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan दौरे पर जा रहे हैं, लेकिन उनकी भूमिका क्या होगी ये सवाल बार-बार उठ रहा है। ये सवाल अभी इसीलिए ज़्यादा उठ रहा है क्योंकि बीजेपी ने लोकसभा जो क्लस्टर बनाए हैं उनके प्रभारियों का भी ऐलान कर दिया गया है, और जिन लोग जिन नेताओं के नाम इसमें सामने आए हैं उसमें नरोत्तम मिश्रा को ग्वालियर चंबल का प्रभार दिया गया है, विश्वास सारंग को भोपाल का प्रभार दिया गया है, कैलाश विजयवर्गीय को इंदौर का प्रभार दिया गया है, राजेंद्र शुक्ल को रीवा का प्रभार दिया गया है, भूपेंद्र सिंह को सागर का प्रभार दिया गया है। लेकिन इन सभी दिग्गजों को चुनाव के लिए, लोकसभा चुनाव के लिए जिम्मेदारी दे दी गई है, लेकिन एक नाम बार-बार उठ रहा है कि उनको कोई जिम्मेदारी आखिर क्यों दे नहीं दी जा रही, और वो नाम है पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan का। देखिए, इस वक्त हम उनके बंगले पर मौजूद हैं। वो लगातार बाहर जा रहे हैं, लगातार दौरे कर रहे हैं, प्रदेश के अलग-अलग हिस्सों में जा रहे हैं। अभी उन्होंने तेलंगाना दौरा करके आए। इस बीच वो अपने बयानों को लेकर बहुत सुर्खियों में रहे हैं। कभी वो बोलते हैं कि राज तिलक होते होते वनवास हो जाता है, कभी वो बोलते हैं कि मैं रिजेक्टेड नहीं हूँ। तो ये सब बयान लगातार आ रहे हैं, और इसके साथ-साथ उनके बेटे कार्तिकेय सिंह चौहान भी ये बयान दे रहे हैं कि लड़ना पड़ा लोगों के हक के लिए तो मैं लड़ूंगा, ये बोल रहे हैं कार्तिकेय सिंह। तो जिस तरीके के बयान आ रहे हैं और उसके बाद अभी तक Shivraj singh chouhan की कोई भूमिका स्पष्ट नहीं हो पाई है कि उनकी इस लोकसभा चुनाव में क्या भूमिका रहेगी। तो ये कहीं ना कहीं बता रहा है कि आने वाले वक्त में क्या होगा, और सभी लोगों को बड़ी उत्सुकता है कि पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan को क्या रोल दिया जाएगा। इससे पहले उन्होंने दिल्ली में जाकर जेपी नड्डा साहब से भी मुलाकात की थी, तो कयास लगाए जा रहे थे कि आने वाले वक्त में उनको बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है, लेकिन अभी तक किसी तरह की कोई जिम्मेदारी लोकसभा चुनाव के लिए नहीं दी गई है। हालांकि अभी चुनाव में वक्त है, तो उम्मीद है कि कुछ अच्छा होगा उनके लिए। और Shivraj singh chouhan भी अपने बयानों में जो कहते रहे हैं, उनका कहना यही रहा है कि कई कई बार बड़े काम के लिए त्याग करना होता है। तो अब ये देखने वाली बात होगी कि बीजेपी उनको आ, क्या रोल देती है और आने वाले लोकसभा चुनाव में वो क्या भूमिका होगी। ऐसे में कई लोग कयास लगा रहे हैं कि हो सकता है कि उनको छिंदवाड़ा से टिकट दे दिया जाए, छिंदवाड़ा से उनको लड़ा दिया जाए। तो आ, क्योंकि MADHYAPRADESH की उनतीस में से उनतीस सीटों को जीतने का लक्ष्य बीजेपी ने रखा है और इसके लिए बीजेपी काफ़ी कोशिश कर रही है। तमाम क्लस्टर बना दिए गए हैं, दिल्ली से लेकर भोपाल तक में मीटिंग का दौर लगातार चल रहा है। अब ये देखने वाली बात होगी कि आखिर Shivraj singh chouhan की क्या भूमिका होती है। कैमरामैन ललित के साथ इलमान खान, Pradesh Tak, भोपाल।